Hello everyone friends, आज मैं आप लोगों के लिए गेहूं के आटे आलू से बहुत ही क्रिस्पी और भुरभुरे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आइए गेहूं के आटे आलू से nashta बनाना शुरू करते हैं।
इसके लिए सबसे पहले हमने ये एक बाउल गेहूं का आटा लिया है। ये हम एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। इसमें हम एक बाउल दही, स्मॉल बाउल दही जो है वो ऐड कर देते हैं। इसके बाद इसमें हमें डालना होता है नमक। स्वाद अनुसार हमने नमक ऐड कर दिया है और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें पानी डालते हुए इसका एक बैटर बना के तैयार कर लेते हैं। एकदम स्मूथ बैटर बनाना होता है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हैं, इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, इसे चला लेते हैं अच्छी तरीके से। ये देखिए, इस तरीके का हमारा बैटर बन के तैयार हो गया है। इसमें अब हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं वन फोर्थ स्पून और लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं हाफ स्पून और इन इन दोनों चीज़ों को भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारी मिक्स हो गई है। अब इसको ढक देते हैं एक प्लेट से और साइड से रख देते हैं। अब हम अपनी स्टफिंग जो है वो तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई गैस पे रखते हैं। इसमें हम एक से दो स्पून ऑयल डालते हैं और ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम एक स्पून राई ऐड कर देते हैं और राई को थोड़ा भून लेते हैं। इसके बाद इसमें कट की हुई अदरक डाल देते हैं, कट की हुई हरी मिर्च डाल देते हैं। इन दोनों को भी अच्छी तरीके से इसमें भून लेते हैं। इसके बाद इसमें हम हल्दी पाउडर वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर डाल दी है, लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं half spoon, half spoon garam masala, half spoon धनिया पाउडर, एक स्पून अमचूर पाउडर डाल के इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए भून लेते हैं। इसमें अब हम ये मैश किए हुए उबले हुए आलू हमने लिए हैं वो डाल देते हैं और इसी में हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए भूनते हुए तैयार कर लेते हैं। आलू को भी इसमें अच्छी तरीके से भून लेते हैं ताकि बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारा सेट हो गया है और इसको तैयार हम कर लेते हैं। ये बिल्कुल हमने इसे मिक्स कर लिया। जैसे आप देख सकते हैं गैस को हम मीडियम ही रखेंगे। हमारी जो स्टफिंग है वो भी बिल्कुल तैयार हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एंड में हम धनिया पत्ती डाल देंगे और अपनी फ्लेम को ऑफ कर देंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और हमारी स्टफिंग तैयार है। इसको अभी हम साइड से रख देते हैं और इसे ठंडा भी होने देते हैं जब तक।
इधर जब तक ये ठंडी हो रही है, इधर हमने ये पेस्ट देखा लेते हैं। ये देखिए पेस्ट को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इसकी कंसिस्टेंसी देखते हैं, हमारी बिल्कुल एज it is ही है, सही है कंसिस्टेंसी। अब हम ये जो मिक्सचर हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उसमें से हम थोड़ा थोड़ा पार्ट लेते हैं और इसको ओवल शेप देते हुए इसके एक तरीके से कटलेट टाइप के से बना लेते हैं। अभी आप अगर सोच रहे हो कि हम कटलेट बनाने वाले हैं तो नहीं, ये बिल्कुल ही डिफरेंट nashta है। इसको अभी आप देखिए हम अलग तरीके से ही इसको nashta को बनाएंगे। आप गोल गोल बॉल्स भी बना सकते हैं, नहीं तो इसे थोड़ा लंबा शेप देते हो, रेक्टेंगल शेप में इसे बनाना होता है। एक तवा गैस पे रखा है हमने, इसमें ऑयल से ग्रीस कर लिया है तवे को हल्का हल्का। अब ये जो बैटर हमने तैयार किया था उसकी एक स्पून डालते हुए इसको गोल गोल करते हुए चीले की तरह फैला लेते हैं। जैसे चीला फैलाते हैं, डोसा फैलाते हैं, उस तरीके की करते हुए गोल गोल इसको हम फैला लेते हैं। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना होता है। जब से जब ये हल्का हल्का सिक जाएगा तो आप देखेंगे इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो अब इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हल्का सा सेकेंगे। अभी हमें ज़्यादा नहीं, बस हल्का हल्का दोनों साइड से सेकना होता है। और ये दोनों साइड से जब हल्का सिक जाए इसको बहुत सावधानी से पलटिएगा, हाथ लगा सकते हैं क्योंकि ये बहुत हल्का होता है, आटे का बना हुआ है तो बहुत सॉफ्ट होता है। और इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमने बाकी सारी शीट्स भी जो है वो बना के तैयार कर ली हैं। अब हम एक प्लेट लेते हैं, एक एक करके शीट लेते हैं। एक तरीके से हमने एक शीट बनाकर तैयार की है। इसके बीच में ये जो स्टफिंग हमने तैयार की थी वो रख देते हैं। इसको चारों तरफ से हम फोल्ड करते हैं। पहले हम रोल टाइप का बना लेते हैं, फिर बाकी दोनों साइड से भी इसको हम फोल्ड कर लेते हैं इस टाइप से, और इसको प्लेट में ही रख देते हैं साइड से। ऐसे ही करते हुए हम बाकी सारी शीट्स भी फोल्ड करते हुए स्टफिंग रखते हुए इस तरीके का बना के हम तैयार कर लेते हैं। ये भी हम तैयार कर लेंगे। इसे ही फोल्ड करते हुए हमने ये सारी स्नैक्स अपने तैयार कर लिए हैं। इधर हमने एक पैन गैस पे रखा है, इसमें बहुत हल्का ऑयल डाला है। हमें इन्हें सेमी फ्राई करना होता है, डीप फ्राई नहीं करना होता, तो बहुत कम ऑयल में ही हम इसको बनाकर तैयार कर लेते हैं। और जैसे हम इसे एक एक करके इसमें डाल देंगे पैन में, और अब हम दोनों तरफ से इसको अच्छी तरीके से सेमी फ्राई करते हुए तैयार कर लेंगे। पलट पलट के अच्छे से इसे सेक लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी और मतलब बहुत ही अलग टाइप का nashta है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। आपके घर में कोई गेस्ट आने वाले हों तो आप स्टफिंग और शीट्स बना के रख दीजिए, जब भी वो आए उन्हें झटपट आप सर्व कर सकते हैं। आटे का nashta है तो ज़्यादा नुकसान भी नहीं करता और खाने में बहुत tasty लगता है। ये हमारा nashta बिल्कुल बनकर तैयार है। इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको आप सॉस, चटनी, सॉस किसी के साथ भी सर्व कीजिए। गर्मा गर्म ये nashta बनकर तैयार है। इसको सर्व करते हैं।
Friends, कैसा लगा ये gehun ke aate aloo ka nashta? पसंद आया हो तो कमेंट्स में लिखें। वीडियो को Like करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें। Subscribe करने के लिए इस बटन को प्रेस करें। धन्यवाद।